कहत कबीर सुनो भै साध्धो कबीर कहते क्यों बने अन्मिलता को संग दिपक को भावे नहीं जरी-जरी मरे पतंग इस दोहे का सब्दार्थ है कबीर कहते क्यों बने मतलब कबीर के अनुसार बेमेल वैक्ति एक साथ नहीं रह सकते उनकी वैचारिक समर्षता नहीं हो सकती अन्मिलता को संग मतलब बेमेल जिनके गुन और सभाव आपस में मेल नहीं खाते हैं दिपक को भावे नहीं मतलब दिपक को अच्छा नहीं लगता है जरी-जरी मरे पतंग मतलब पतंगा जल-जल कर मर जाता है इस दोहे का भावार्थ है कबीर जी की वाणी है कि बेमेल मतलब अनमिलता का संग उचित नहीं होता है जैसे दिपक की अगनी में पतंगा तो अपनी जान की बाजी लगा कर समाप्त हो जाता है लेकिन दिपक को पतंगे का यह वैवार पुचित नहीं लगता है मतलब अच्छा नहीं लगता है भाव है कि हमें सदा ही अच्छे लोगों की संगती में रहना चाहिए एसे व्यक्ति को सांसारिक विशे वासनाओं में लिप्त रहते हैं वे कभी भी भक्ति मार को पसंद नहीं करते हैं अतै हमें सदा ही समान सभाव के व्यक्ति के साथ रहना चाहिए इसी पर कबीर जी ने कहा है कबीर कहते क्यों बने अनमिलता को संग दिपक को भावे नहीं जरी जरी मरे पतंग